अस्सलाम वालेकुम ये sadaye hurriyat जम्मू कश्मीर है। नसीमा खातून से मुख्य समाचार सुनिए। भारत द्वारा कोरोना संकट पर नियंत्रण में विफलता की पृष्ठभूमि में शनिवार को यूरोपीय यूनियन भारत वर्चुअल शिखर बैठक हुई। भारत में इस समय व्याप्त कोविड संकट से तथाकथित शाइनिंग इंडिया का यथार्थ रूप संसार के समक्ष आ गया है। कोविड 19 क्राइसिस से भारत में निरंतर बढ़ते मानव अधिकार उल्लंघन भी उजागर हो गए हैं। कोविड महामारी को नियंत्रित करने में विफलता पर व्यापक कटु आलोचना का सामना करते हुए भारत सरकार ने फ्री स्पीच को नियंत्रित करने तथा सहायता के लिए उठती पुकारों का अपराधीकरण करने का प्रयत्न किया है। कोविड क्राइसिस के दौरान आलोचना तथा विचार विमर्शों का गला घोटने की भारत की कार्रवाइयों को क्षमा नहीं किया जा सकता। International medical journal the Lancet. The Lancet ने भारत की वैक्सीनेशन नीति को निरर्थक तथा केंद्रीय स्तर पर विफल कहा है। मेडिकल पत्रिका ने अपने नवीनतम संपादकीय में कहा है कि मोदी सरकार महामारी को नियंत्रित करने के स्थान पर ट्विटर पर आलोचनाओं को हटाने के प्रति अधिक चिंतित है। एट इंटरनेशनल ह्यूमन राइट बॉडीज ने यूरोपीय यूनियन नेताओं से स्वास्थ्य के अधिकार सहित भारत में मानव अधिकारों की बिगड़ती हुई स्थिति के मुद्दे को उठाने की अपील की है। इंटरनेशनल ह्यूमन राइट बॉडीज ने कहा है कि भारतीय अधिकारियों ने अल्पसंख्यकों के विरुद्ध पक्षपातपूर्ण कानून व नीतियां अपनाई हुई हैं। मुसलमान तथा दलित समुदायों को भारत में निरंतर बढ़ते आक्रमणों का सामना है, जबकि अधिकारी भारतीय जनता पार्टी नेताओं के विरुद्ध कार्रवाइयों में असमर्थ हैं, जो अल्पसंख्यक समुदायों पर आरोपण करते हैं। International human right organisation European नेताओं से अल्पसंख्यकों के विरुद्ध अनुचित तथा पक्षपातपूर्ण नीतियों को बदलने के लिए भारत पर दबाव डालने का आग्रह करते हैं। भारत सरकार ने अगस्त 2019 में भारत द्वारा अवैध रूप से अधिकृत जम्मू कश्मीर के संवैधानिक स्टेटस का बहिष्कार कर घाटी में कठोर तथा पक्षपातपूर्ण प्रतिबंध लगा दिए हैं। मोदी शासन पर संपूर्ण भारत में सभी नजरबंद मानवाधिकार संरक्षकों, पत्रकारों तथा आलोचकों को तुरंत रूप से मुक्त करने के लिए दबाव डाला जाना चाहिए।